आज हम बात कर रहे हैं post harvest management की। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Post harvest management हम जिस पर्पज़ के लिए कर रहे हैं वो है पोषक तत्व को स्टोर करने की प्रक्रिया, जो प्रक्रिया अभी प्लांट ने शुरू नहीं की है। प्लांट अपने स्टोरेज सेल में पोषक तत्व को सेब तुड़ान के 20 से 30 दिन के बाद स्टोर करता है, जब प्लांट में पत्ते पीले होने शुरू होते हैं। जो बागवान सेब तुड़ान के तुरंत बाद एक या दो दिन के अंदर अपने बागीचे में फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करते हैं, वो बहुत ही गलत प्रैक्टिसेस है, क्योंकि इस वक्त प्लांट नई ग्रोथ की तरफ भागता है। आपने देखा होगा कि सेब तुड़ान के बाद प्लांट के टॉप पर नई नई कोपलें आती है और आपने जो फर्टिलाइजर और जो न्यूट्रिएंट दिए हैं उसको प्लांट उसी वक्त अपटेक कर लेता है या उसी समय यूज कर लेता है और प्लांट नई वेजिटेटिव ग्रोथ की ओर चला जाता है। तो जिसके कारण हमारे प्लांट में नेक्स्ट ईयर के लिए वो एनर्जी नहीं रह पाती है जिसकी हमें फ्लोरिंग टाइम में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसलिए आप सेब तुड़ान के तुरंत बाद अपने बगीचे में फर्टिलाइजर का इस्तेमाल ना करें। तो हम आपको बताएंगे कि post harvest management को स्टेप बाय स्टेप कैसे करें। आजकल बहुत सारे बागवान post harvest के बाद जो फॉलियर स्प्रे होती है उसमें 200 लीटर पानी में urea, Blitox, zinc, magnesium, boron और भी पता नहीं क्या क्या ऐड कर रहे हैं, जो कि बहुत ही गलत प्रैक्टिसेस हैं, क्योंकि ब्लाइटॉक्स की माइक्रोन्यूट्रिएंट के साथ बिल्कुल भी कंपेटेबिलिटी नहीं है। इसलिए आप सेब तुड़ान के तुरंत बाद एक या दो दिन के अंदर 200 लीटर पानी में ब्लाइटॉक्स का 600 ग्राम की मात्रा से छिड़काव करें। यदि आपके बगीचे में वुली एफिड की शिकायत है तो आप ब्लाइटॉक्स के साथ क्लोरोफायरीफॉस को ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह पे आप एलिका को ऐड कर सकते हैं। मार्केट में इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। ब्लाइटॉक्स का स्प्रे करने से सेब तुड़ान के दौरान जो हमारे बगीचों में कोई बीमे टूट जाते हैं या सेब तोड़ते समय जो घाव पड़ते हैं उसमें जो फंगस और सकिंग पेस्ट अटैक करते हैं उसको कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है। उसके बाद आप वन वीक के अंदर माइक्रोन्यूट्रिएंट की स्प्रे करें। वैसे बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं, पर तीन माइक्रोन्यूट्रिएंट बहुत ज़रूरी है, बोरॉन, जिंक और मैग्नीशियम।
बोरन हमारे पोलन ट्यूब को लंबी करने में मदद करता है और फ्रूट सेटिंग में भी हेल्प करता है। और जिंक जब हमारी लीव्स निकलना स्टार्ट होते हैं, कुछ पत्ते नुकीले और कुछ कम चौड़े होते हैं या पूरी तरह डेवलप नहीं हो पाते, वो हमारे जिंक डेफिशिएंसी के कारण होता है। जो मैग्नीशियम है वो हमारे पत्तों में क्लोरोफिल को बढ़ाता है। तो हमारा जो इसका डोज रहेगा 200 लीटर पानी में आप 250 ग्राम बोरोन और 100 ग्राम जिंक और 100 से 150 ग्राम मैग्नीशियम तीनों को 200 लीटर पानी में मिलाकर इसका छिड़काव करें। उसके बाद आप 25 से 30 दिन के बाद जब हमारे पौधों में पत्ते पीले होने शुरू होते हैं और उसी वक्त हमारे पौधों की वेजिटेटिव ग्रोथ भी रुक जाती है। ये वही समय है जब हमारे पौधे अपने स्टोरेज सेल में नेक्स्ट ईयर के लिए पोषक तत्वों को स्टोर करना स्टार्ट करते हैं। इसी वक्त हमने तीन से चार किलो यूरिया 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना है और साथ ही साथ सॉइल मैनेजमेंट भी हमने इसी वक्त करनी है। ये 25 से 30 दिन उस समय से गिनना स्टार्ट करें जिस दिन आपने ब्लाइटॉक्स का छिड़काव किया था। सॉइल मैनेजमेंट में आप नाइट्रोजन को डालें। नाइट्रोजन का इस समय सबसे महत्वपूर्ण रोल रहता है और आप नाइट्रोजन को स्प्लिट डोज में ही डालें, क्योंकि पूरी साल में हमारे प्लांट को सिर्फ 750 ग्राम नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है। अपने बाग में आप प्लांट के हिसाब से ही डोज दें। तो आप इस तरह से post harvest management करें ताकि हमारे प्लांट नेक्स्ट ईयर के लिए अपने स्टोरेज सेल में न्यूट्रिएंट को स्टोर कर सकें। और जब प्लांट को फ्लोरिंग के समय सबसे ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है तो उस वक्त हमारे प्लांट एनर्जी को रिलीज कर सकें। जिन बागवानों के लीफ ड्रॉप हो चुके हैं वो भी इस शेड्यूल को कर सकते हैं, क्योंकि हमारे प्लांट के टॉप पर 20 से 30 परसेंट लीफ हमेशा बचे रहते हैं। Post harvest management आप इन बचे हुए पत्तों से भी शुरू कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हो और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।